हेलो एवरीवन, मैं Naseem Ansari Sir आप सबका स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आप लोग झारखंड बीएड का एंट्रेंस एग्जाम 2024 का एंट्रेंस एग्जाम आप लोगों ने दिया और 2024-26 24-26 सेशन में बीएड में एडमिशन लेने के लिए या फिर बीपीएड या एमपीएड या एमएड में एडमिशन लेने के लिए आप लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं counselling प्रोसेस का। तो counselling जो है 1st round counselling बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, बहुत से स्टूडेंट हैं जिनको counselling के बारे में थोड़ा सा आइडिया कम है। देखिए, अभी जब 1st round counselling का जब डेट आ जाएगा, जैसे कि आज, आज जैसे 6 तारीख है, मान लेते हैं कि 10 तारीख से 1st round का counselling होगा, ठीक है। 10 तारीख से जब 10 जून से मान लेते हैं, एग्जाम्पल है कि 10 जून से 1st round counselling का डेट आ जाएगा, ठीक। तो counselling का डेट आएगा तो ऑनलाइन आप लोग को jceceb बोर्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें जाने के बाद, अ, बीएड counselling 2024 में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उसमें आईडी, आईडी पासवर्ड कुछ इस तरह का आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। आईडी कुछ क्रिएट करना पड़ेगा, हो सकता है कुछ मोबाइल नंबर या जीमेल आईडी ये सब कुछ आपको मांगा जाए और रजिस्ट्रेशन नंबर या आपका रोल नंबर मांगा जाएगा। और इसके बाद एक ओटीपी ये सब आएगा, वेरीफाई हो जाएगा, आईडी आपको क्रिएट हो जाएगा। फिर इसके बाद आपको उसमें पेमेंट करना है और पेमेंट करने के बाद जो भी अमाउंट आपको, आप लोग को लगेगा वो अमाउंट आपको उसमें पे करने के बाद फिर आपको ऑप्शन वहाँ पर आएगा कि कौन सा कॉलेज आप चूज करना चाहते हैं, अपना कॉलेज सेलेक्ट कीजिए। तो पूरे झारखंड में जितने भी बीएड कॉलेज हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी का कोई भी कॉलेज, मनचाहा कॉलेज, जितना भी आपको कॉलेज मन करे आप कॉलेज को सेलेक्ट करके, सेलेक्ट करके उसको लॉक कर सकते हैं। लॉक करने के बाद सबमिट कर दीजिएगा, उसको प्रिंट आउट ले लीजिएगा। इसके बाद प्रिंट आउट लेने के बाद फिर आप उसके बाद, अ, counselling का जो डेट है वो 4 दिन, 5 दिन, 6 दिन डेट रहेगा counselling करवाने का। कोई भी स्टूडेंट पेमेंट करने के बाद उसको, अ, पेमेंट करने के बाद कोई भी स्टूडेंट counselling कर सकता है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि 4-5 दिन के बाद, 4-5 दिन ये, या 1 वीक के बाद इसका रिजल्ट आ जाएगा, counselling का रिजल्ट आ जाएगा। तो उसमें क्या होगा, allotment letter मिलेगा। मतलब आपका जो CML रैंक है और कैटेगरी रैंक है, जैसा कि आप लोग को यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसमें भी आप लोग देख सकते हैं कि जिस तरह से CML रैंक और कैटेगरी रैंक आपका जो भी मिला होगा उसके अकॉर्डिंग जो भी कॉलेज आपको मिलने का है, सभी, अ, जिस कॉलेज में, हर एक कॉलेज में हम लोग जानते हैं कि, अ, हर एक कॉलेज में 100 सीट जैसे कि है, मान लीजिए सपोज 100 सीट है तो वो डिवाइड होता है। 40 सीट जैसे जनरल का होता है, ईडब्ल्यूएस का 10 सीट होता है, एससी का 10 सीट, एसटी का 26 सीट, ओबीसी का, ओबीसी का बीसी वन का 8 सीट, बीसी टू का 6 सीट, इस तरह करके हर एक का सबका डिवाइड किया हुआ रहता है। तो जिस कैटेगरी में जैसे 40 सीट है जनरल का, तो उसमें से उस कॉलेज में जो 40 सबसे टॉप बच्चों ने जो, अ, जो भी, अ, स्टूडेंट ने अप्लाई किया, बट ऐसा नहीं है 40 सीट जो लिया जाता है तो 1st round में ही 40 जनरल के बच्चों को नहीं लिया जाएगा। हो सकता है वो लोग अपना कुछ प्लानिंग करते हैं कि इस बार हम लोग को 5 को लेना है या इस बार 10 स्टूडेंट को सेलेक्ट करना है, तो टॉप जो 10 बच्चे हैं जनरल के उनको ले लेते हैं, इस तरह करके होता है, ठीक है। तो एक पीडीएफ देखिए आप लोग को मैं अभी यहाँ पर दिखा रहा हूँ, एक पीडीएफ आप लोग देख सकते हैं कि 1st round का जो, अ, पिछले साल क्या हुआ था कि 1st round का counselling के लिए बच्चे अप्लाई किए थे, उसके बाद फिर उनको allotment letter मिला। allotment letter में आपको लिखा हुआ रहेगा कि congratulation, you have been, uh, selected for this, uh, कॉलेज या फिर इस तरह का कुछ भी लिखा हुआ रहेगा कि आपको ये कॉलेज दिया गया है, ठीक है, this college has been allotted to you for the BEd admission. तो इस तरह करके कुछ एक अलॉटमेंट लेटर रहेगा जिसमें आपका नाम रहेगा, आपका डिटेल रहेगा, कॉलेज का नाम रहेगा, किस कॉलेज में आपको मिला है वहाँ पर, और उसमें डेट भी लिखा रहेगा कि इतना से इतना तारीख तक आपको जाकर एडमिशन ले लेना है। एडमिशन का लगभग वन वीक का टाइम रहेगा, एक वन वीक का, एक सप्ताह का। वहाँ जाकर एडमिशन सारा डॉक्यूमेंट ले जाएंगे और ले C M L score card और अलॉटमेंट लेटर और सारा मार्कशीट ये सब अपना ले जाएंगे, ठीक है, आईडी ये सब सारा चीज़ ले जाने, फ़ोटो वगैरह ले जाएंगे और जाकर वहाँ पर एडमिशन ले लेंगे। चालीस हज़ार, पचास हज़ार, पैंतालीस हज़ार, पचपन हज़ार, साठ हज़ार, जो भी अमाउंट मांगा जाएगा उसको देने के बाद आपका फिर रिसिप्ट ये सब मिल जाएगा और एडमिशन आपका हो जाएगा। फिर उसके दो तीन दिन के बाद सेकेंड राउंड का counselling फिर स्टार्ट होगा। तो सेकेंड राउंड का counselling स्टार्ट होने से पहले ही और बच्चों का एडमिशन लेने से पहले, जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेंगे तो एडमिशन लेने से पहले ही कॉलेज वाले क्या करते हैं, सीट मैट्रिक्स, कॉलेज वाले मतलब कि jceceb बोर्ड वाले, jceceb बोर्ड वाले क्या करेंगे, सीट मैट्रिक्स जारी कर देंगे। सीट मैट्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। फ़र्स्ट राउंड के counselling में जो लोग अप्लाई करते हैं उनको तो बहुत ज़्यादा कुछ आइडिया नहीं हो पाता है, लेकिन जिन्होंने फ़र्स्ट राउंड नहीं किया है सपोज किसी रीजन से, तो उनको सेकेंड राउंड में जो लोग अप्लाई करते हैं उनको काफ़ी हेल्प हो जाता है, क्योंकि फ़र्स्ट राउंड का counselling होने के बाद, counselling होने के बाद ये सीट मैट्रिक्स जारी करती है jceceb बोर्ड और उसका एक पीडीएफ के फॉर्म में, पीडीएफ के फॉर्म में jceceb बोर्ड के साइट में डाल भी देती है। जो पीडीएफ अभी आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये वही है, ठीक है। तो देखिए फ़र्स्ट राउंड का पिछले साल का 2023 का फ़र्स्ट राउंड का counselling होने के बाद किस स्टूडेंट को उसके CML रैंक के अकॉर्डिंग कौन सा कॉलेज उनको अलॉट किया गया था, उन्होंने एडमिशन लिया या फिर नहीं लिया, इसका, इसके बारे में जानकारी नहीं है। हो भी सकता है कि मुझे कोई कॉलेज मिला, मान लीजिए मुझे government teacher training college Kanke मिला, लेकिन मुझे मन था government teacher training college Hazaribagh या देवघर में मुझे लेना था, मैंने, मैंने तीनों कॉलेज डाला था, बट मुझे रांची मिल गया, मुझे चाहिए था हजारीबाग या देवघर चाहिए था, तो मैं हो सकता है कि मैं एडमिशन नहीं लूँगा, सेकंड राउंड में फिर से मैं ट्राई करूँगा कि ताकि मुझे देवघर मिल जाए, हजारीबाग मिल जाए, समझ गए ना। तो इसी तरह का ये क्या लिखा हुआ है कि BEd combined entrance competitive examination 2023 list of candidates provisionally recommended through first round counselling of online counselling for the admission in first year in BEd course dated twentieth July 2023। समझ गए। तो, तो यहाँ पर देखिए एडमिशन लेने से पहले ये जो है ना सीट मैट्रिक्स है, एक तरह का ये पूरा डिटेल है कि किस स्टूडेंट को कौन सा कॉलेज अलॉट किया गया है, दिया गया है jceceb बोर्ड की तरफ से, उसका ये डिटेल है, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। बट हाँ, आ, लेकिन हाँ इसके बाद एक तरह से देखा जाए तो ये एक तरह से सीट मैट्रिक्स नहीं हुआ, ये इसमें तो डिटेल है कि आ, ये एक तरह से आ, ये एक तरह से बोल सकते हैं कि अलॉटमेंट लेटर के जैसा हुआ, सभी स्टूडेंट का एक तरह से कंबाइंड ये अलॉटमेंट लेटर हो गया कि सभी को जारी किया गया है कि किस बच्चे को कौन सा अलॉटमेंट लेटर दिया गया है, बट उसने एक्सेप्ट किया या फिर नहीं किया, एडमिशन वो लेगा या नहीं लेगा, इसकी तो कोई गारंटी नहीं है। तो उसी के लिए सीट मैट्रिक्स आता है कि सभी बच्चों को जो अलॉटमेंट लेटर दिया गया था, जैसे कि मान लीजिए कि कोई एक कॉलेज है, जैसे मान लेते हैं कि रांची का Saint Xavier college, Saint Xavier college में मान लीजिए कि उसने 20 स्टूडेंट को फ़र्स्ट राउंड counselling में general, OBC, ST, SC, ST, EWS सबको मिलाकर मान लीजिए 20 बच्चों को अलॉटमेंट लेटर दिया गया है, ठीक है, फ़र्स्ट राउंड counselling में। हो भी तो सकता है कि 20 में से 10 लोग ही एडमिशन लेंगे। तो ये वही है, ये वही है कि इतने लोगों को अलॉटमेंट दिया गया है बट एडमिशन कितने लोग लेंगे इसका पता नहीं है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक अच्छा आइडिया यहाँ पर मिल जाएगा कि देख सकते हैं। बट हाँ, इस बार जो है ना कटअप काफ़ी हाई गया है। इस बार पिछले साल 76 के आसपास जो टॉपर थे, पूरे पूरे झारखंड के जो टॉपर थे 76 के आसपास इस तरह का कुछ नंबर लाए थे, ठीक है, हाईएस्ट नंबर पूरे झारखंड का यही था, ठीक। तो यहाँ पर देख सकते हैं CML रैंक जो वन है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो पॉइंटर है, यहाँ पर पॉइंटर मेरा काम नहीं कर रहा तो इसलिए मैं पॉइंट करके आप लोग को नहीं दिखा पा रहा हूँ। देख सकते हैं आप आप लोग यहाँ पर सबसे पहला फर्स्ट रो में आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कैटेगरी, फिर उसका डेट ऑफ बर्थ, फिर जेंडर, फिर पीएच है या फिर नहीं, फिर डिसेबिलिटी टाइप, फिर E W S, P T G, P T G type, फिर ग्रेजुएशन फ्रॉम झारखंड यस या नो, और माइनॉरिटी है क्या, C M L rank, category rank, E W S, P T G rank, और इसके बाद डी क्यू रैंक है। इसके बाद अलॉटेड इंस्टीट्यूट, कौन सा इंस्टीट्यूट आपको मिला है, है ना, ये डी क्यू मतलब वही आ, कुछ डिसेबल कोटा रैंक है, कुछ पीएच का शायद होगा, है ना, पीएच का ही होगा डिसेबल्ड कोटा का। इसके बाद अलॉटमेंट कोर्स, किस कोर्स में आपको अलॉटमेंट मिला है, तो बीएड है, और कोर्स का कोर्स का स्टेटस क्या है, तो आ, मतलब कौन सा किस तरह का कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज है, प्राइवेट कॉलेज है, ये भी दिया हुआ है। कोर्स का टाइप क्या है, बॉयज़ का है या फिर गर्ल्स का है या कोएड है, कोएड मतलब बॉयज़ गर्ल्स दोनों के लिए। और किस किस कैटेगरी में आपका सिलेक्शन हुआ है, देख सकते हैं जो सबसे पहला कैंडिडेट है, जो CML रैंक वन वाला है, उस कैंडिडेट का आप लोग देख सकते हैं कि मैं, आ, वो बी सी वन का स्टूडेंट है, लेकिन उसका नंबर काफ़ी अच्छा होने के कारण कॉलेज वालों ने उनको क्या किया है, jceceb बोर्ड ने अनरिजर्व्ड में अनरिजर्व्ड में ही उनका सिलेक्शन हो चुका है, मतलब इनको अपना कैटेगरी का कोई नीड नहीं हुआ। मैंने भी जब बीएड में एडमिशन लिया था अपने जिस जो भी कॉलेज में मैंने अप्लाई किया था, जी ठीक है, मुझे जो चाहिए था मैंने उसी कॉलेज को अप्लाई किया था, तो वहाँ पर कॉलेज का सबसे फर्स्ट रैंक में जो सबसे मतलब पूरे पूरे उस कॉलेज में सौ स्टूडेंट में से सबसे अच्छा CML रैंक मेरा ही था, ठीक है। लेकिन मेरा जो एडमिशन हुआ था वो कैटेगरी लिखा था यू आर, मेरा मेरा ओबीसी है लेकिन यू आर में लिखा हुआ था, मतलब कि मेरा मार्क्स ज़्यादा ही अच्छा था, तो इस कारण से मेरा जन अनरिजर्व में ही मेरा मतलब कोई रिजर्वेशन का मुझे ज़रूरत नहीं पड़ा था, मतलब अच्छा नंबर होने के कारण। तो इसीलिए यूआर में किसी का सिलेक्शन होगा तो डरिएगा मत, ठीक है। वो जो अनरिजर्व का जो जैसे चालीस सीट होता है तो jceceb बोर्ड वाले ऐसे भी करते हैं कि अच्छे बच्चों को अनरिजर्व में ही ले लेते हैं और बाकी इसके बाद ओबीसी ये सब का सीट बचा हुआ रहेगा, आठ सीट या छः सीट ये सब, तो उसमें फिर जरूरत पड़ेगा दूसरे कैंडिडेट का, उसमें फ़ायदा हो जाएगा, ठीक। तो देख सकते हैं CML rank वन को कौन सा कॉलेज मिला था, तो government teacher training college Ranchi मिला है। CML rank थ्री को वन के बाद हो सकता है टू ने अप्लाई नहीं किया होगा, फर्स्ट राउंड में हो सकता है टू वाले ने अप्लाई नहीं किया होगा, तो वन के बाद थ्री दिया हुआ है। थ्री को government teacher training college Hazaribagh मिला है, मिला है, अब इसने एडमिशन लिया है ये नहीं पता, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं आगे पाँच वाले को CML rank पाँच को कौन सा कॉलेज दिया गया था, government teacher training college Ranchi दिया गया था। इसके बाद छः को ग्रेजुएट कॉलेज वुमेन्स है ना, वुमेन्स ग्रेजुएट कॉलेज जमशेदपुर ये दिया गया था, ठीक है। इसके बाद है सात, इसी तरह का देख सकते हैं, सात को government teacher training college Hazaribagh, आठ का देख सकते हैं government teacher training college Ranchi, फिर नौ का, नौ का देखिए रांची, ठीक है, गवर्नमेंट टीचर ट्रेनिंग कॉलेज, ग्यारह का देवघर, देवघर गवर्नमेंट, बारह, बारह जो CML है उनको मिला है गवर्नमेंट रांची, तेरह को गवर्नमेंट रांची हो गया, सोलह का भी वही है रांची, मतलब सभी अभी गवर्नमेंट वाले हैं, सत्रह, तेरह के बाद सोलह, सत्रह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अठारह देखिए गवर्नमेंट है, सभी को गवर्नमेंट मिला है। CML rank twenty, twenty हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, थर्टी हो गया, थर्टी ये भी गवर्नमेंट है। इसके बाद thirty two CML rank वाले ने Jagannath Jain college, Jagannath Jain college apply किया होगा, इन इनका घर के आसपास होगा। तो थर्ड देखिए CML rank थर्टी टू आने के बावजूद भी इन्होंने जगत जगन्नाथ जैन कॉलेज डाला है, हो सकता है घर के आसपास होगा इनको, ताकि कहीं दिक्कत ना हो आने जाने में, इसलिए इन्होंने डाल दिया, ठीक। तो जो कॉलेज आप डालिएगा आपको वही मिलेगा, भले रैंक आपका रैंक वन है, फिर भी यदि आप प्राइवेट कॉलेज डालिएगा तो आपको वही ना मिलेगा। फिर thirty three government teacher training college, ठीक है, तो गवर्नमेंट ये सब देख सकते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं, इस बार आप लोग को आइडिया होगा कि कितना CML rank को कौन सा कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। बट इस बार पिछले साल के कंपेरिजन में आपको इस बार थोड़ा सा ज़्यादा नंबर लाना पड़ेगा। मुझे लग रहा है पिछले बार के कंपेरिजन में ना कम से कम हो सकता है कि चार नंबर पाँच नंबर आपको ज़्यादा लाना पड़ेगा, तब पिछले बार का कंपेरिजन हो पाएगा। पैंतीस का गवर्नमेंट देवघर, छत्तीस का गवर्नमेंट देवघर हो गया, छत्तीस के बाद चालीस, ये सब चलते हैं। देखिए बीच बीच में कोई प्राइवेट कॉलेज है ना, तो उस स्टूडेंट ने उसी कॉलेज को अप्लाई किया होगा, स्कॉलर बीएड कॉलेज। देखिए thirty nine C M L rank है, लेकिन स्कॉलर बीएड कॉलेज को अप्लाई किया था, प्राइवेट लिखा हुआ है, देखिए प्राइवेट है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक। ये पीडीएफ मैं आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है, ये दे दूंगा, आ, मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें मैं दे दूंगा। CML rank forty seven वाले ने जेबीआर डाला था, फोर्टी एट वाले ने आर एस R S teacher training college डाला है, ठीक। तो गवर्नमेंट देख लेते हैं कि गवर्नमेंट कहाँ तक चल रहा है। गवर्नमेंट फिफ्टी सिक्स हंड्रेड चलते हैं, C M L rank hundred, C M L rank hundred देख लेते हैं। सी एम एल रैंक हंड्रेड वाले को government teacher training college Deoghar मिला है। C M L rank one hundred ten को government teacher training college Ranchi मिला है। इसके बाद सी एम एल रैंक एक सौ बीस वाले को government teacher training college Ranchi है, ठीक है। फिर डेढ़ सौ चलते हैं, थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, नहीं तो फिर यहाँ पर हम लोग को फिर फ़ायदा ज़्यादा नहीं हो पाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा है ना, इतने बच्चे हैं। डेढ़ सौ सी एम एल रैंक वाले ने कौन सा कॉलेज डाला था? K P N S B Ed college, ठीक। डेढ़ सौ के बाद आगे चलते हैं, दो सौ देख लेते हैं। डेढ़ सौ के बाद सीधा दो सौ देखते हैं, पचास पचास का गैप करके, ठीक। दो सौ सी एम एल रैंक वाले ने कौन सा कॉलेज डाला है? S P B Ed college, ठीक। एक सौ निन्यानवे सी एम एल रैंक वाले ने कौन सा कॉलेज डाला था? Government teacher training college Hazaribagh. तो उनको मिल गया, ये मतलब मिल चुका है, मिल चुका है। अब उन्होंने एडमिशन लिया या फिर नहीं लिया इसके बारे में जानकारी नहीं है। दो हज़ार दो सौ एक को भी government teacher training college Ranchi, ठीक है, रांची दिया हुआ है, गर्ल्स का है, गर्ल्स का बरियातू का है। दो सौ हो गया। आप चलिए तीन सौ में चलते हैं। तीन सौ सी एम एल रैंक वाले को देखते हैं कि कौन सा कॉलेज मिला है। ये पीडीएफ मैं आप लोग को दे दूंगा, इससे पूरा देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। एक आइडिया, ये फर्स्ट राउंड का है पिछले साल का, इस बार भी अभी जो फर्स्ट राउंड होगा ना तो आप लोग को भी इसी तरह का आप लोग को अलॉटमेंट लेटर आप लोग को जारी किया जाएगा। देखिए three hundred one, three hundred one C M L rank वाले को कौन सा कॉलेज दिया गया था? Government teacher training college Deoghar. इन्होंने अप्लाई किया होगा और इनको मिल गया है, ठीक। चलिए तीन सौ दो को हजारीबाग, गवर्नमेंट हजारीबाग मिला है, ठीक। तीन सौ के बाद चलते हैं चार सौ में, चार सौ सी एम एल रैंक देख लेते हैं, चार सौ या फिर चार सौ के आसपास भी देख लेते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि यहाँ चार सौ मिलेगा, हो भी सकता है चार सौ वाले ने फर्स्ट राउंड किया ही ना हो, उन्होंने सोचा होगा कि सेकंड राउंड कर लेंगे, अभी फर्स्ट नहीं करेंगे, ठीक है। बहुत सारा रीजन हो सकता है, मनी प्रॉब्लम या कुछ भी हो सकता है, समझ गए। बहुत अफसोस की बात है, हमारे बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं काफ़ी टैलेंटेड हैं, लेकिन जैसे कि कोई सी एम एल रैंक कोई जैसे देखें ना आप लोग, C M L rank two यहाँ पर नहीं था, ऐसा भी हो सकता है कि सी एम एल रैंक टू वाले को पाँच सौ छः सौ रुपया पैसा उनके पास एट ए टाइम उस समय नहीं अरेंज जुगाड़ हुआ होगा अप्लाई करने के लिए, इसलिए उन्होंने सोचा होगा कि मेरा रैंक तो अच्छा ही है, सेकंड राउंड में किसी से लेकर अरेंज करके counselling कर देंगे ताकि कॉलेज मिल जाएगा, समझ रहे हैं। बहुत अफसोस की बात है, बहुत ख़राब लगता है। तो चार सौ तीन जो सी एम एल रैंक है, doctor S Radhakrishnan college of education इन्होंने डाला था, प्राइवेट ही डाला था और वो तो मिलेगा ही। तीन सौ निन्यानवे वाले ने सेंट जेवियर कॉलेज डाला है। थ्री नाइन्टी एट वाले ने रांची से जो लोग हैं ध्यान दीजिएगा, मतलब यहाँ पर देखिए three ninety eight C M L rank वाले स्टूडेंट ने कौन सा कॉलेज डाला है? Bethesda women's teacher training college. Bethesda women's teacher training college private college है, लेकिन बहुत अच्छी कॉलेज है बीएड के लिए, काफ़ी अच्छी कॉलेज है, बहुत ज़्यादा लेकिन रूल रेगुलेशन है यहाँ पर, ठीक है। जो लोग अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं तो उनके लिए ये कॉलेज, लड़कियों के लिए बहुत अच्छा कॉलेज है। चार सौ पाँच सी एम एल रैंक वाले ने government teacher training college Hazaribagh डाला था, ठीक। बाप रे, चार सौ सात वाले ने डाल दिया है मदर जीरा मनी, रांची में है और मांझी में।
चलिए ये हो गया, आ, संत कोलंबस कॉलेज डाला है 411 वाले ने। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा चलेंगे और कुछ देख लेते हैं, उसके बाद फिर मैं पीडीएफ भेज दूंगा, बाकी आप लोग देख लीजिएगा। आज काफ़ी लेट हो गया था, मैं लाइव नहीं आ पाया तो मुझे थोड़ा ख़राब भी लगा, ठीक है। कल मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, कल मैंने कोल्ड ड्रिंक पी लिया था तो मुझे मतलब कि बहुत हेडेक हो रहा था, अच्छा नहीं लग रहा था। मैं जल्दी नहीं पीता हूँ बट कल मैंने पी लिया तो अच्छा नहीं लग रहा था। मैं लाइव के लिए कल एग्री था, वन वेटिंग भी बता रहा था, कोई उसमें कोई वेट कर रहे थे मेरा लाइव का, सारा चीज़ हो चुका था, बस लाइव को ओके करना था, लेकिन मैंने फिर डिस्कनेक्ट कर दिया उसको क्योंकि बहुत सर मेरा दर्द कर रहा था, हेड, इसीलिए। और आज भी थोड़ा लेट हो गया तो मैं यहाँ पर, तो मुझे लगा एक छोटा सा वीडियो अपलोड कर देते हैं। चलिए CML रैंक पाँच, हम लोग 600 में पहुँच चुके हैं, देख सकते हैं। C M, C M L rank 600 वाले को Al Habib teacher training college उसने डाला है। चलिए government teacher training college Hazaribagh पाँच सौ अंठानवे, पाँच सौ अंठानवे, ठीक। Government teacher training college Ranchi पाँच सौ आठ। S S L N T महिला कॉलेज के लिए एक लड़की ने 612 सी एम एल रैंक लाया था पिछले साल और उन्होंने S S L N T college डाला था, उनको मिल चुका है, ठीक। देख सकते हैं 600, ठीक है। तो ये, ये आप लोग इसको देख लीजिएगा, ठीक है। अ, पूरे, पूरा मैं पीडीएफ पे भेज दूंगा आप लोग को, इससे आप लोग को एक आइडिया हो जाएगा। क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या है कि बहुत सा स्टूडेंट जो है ना, आप कंफ्यूज भी हो जाएंगे इसको देखकर, इसलिए भी ना बहुत से स्टूडेंट हैं सबसे बेस्ट नंबर लाए हैं, इतना अच्छा नंबर लाने के बाद प्राइवेट कॉलेज डाल दिए हैं, समझ गए ना। तो इसलिए कोई भी कंफ्यूज कर जाएगा। देखिए CML rank 747 है और वो कौन सा कॉलेज डाले हैं, माँ Vindhyavasini college of education Hazaribagh का प्राइवेट कॉलेज है। हाँ देखिए सेवन सात सौ पचास, सात सौ पचास सी एम एल रैंक वाले ने government teacher training college Ranchi डाला था और उनको मिल चुका है, बॉयज़ का है, ठीक है, कांके का है, बॉयज़ का मिल गया है। चलिए और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, बस गवर्नमेंट कॉलेज जहाँ तक खत्म हो जाएगा मैन हम लोग को वहाँ तक देखना है फर्स्ट राउंड में, फर्स्ट राउंड में, क्योंकि जिनका रैंक अच्छा नहीं है तो फर्स्ट राउंड में वैसे भी उनको counselling करने से फ़ायदा है नहीं, समझ गए। फर्स्ट राउंड में ज़्यादातर फ़ायदा उन्हीं को होता है जिनका रैंक अच्छा है। हाँ देखिए मैं यहाँ पर देख रहा हूँ गवर्नमेंट, अब मैं देख रहा हूँ कि मुझे गवर्नमेंट कहाँ पर दिख जाएगा। ग्रेजुएट कॉलेज 804 CML graduate college of womens Jamshedpur, Doranda college Ranchi का 807, ठीक है। हाँ government teacher training college Deoghar 809 CML rank. चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Government teacher training college Deoghar 846, मैं 1000 के आसपास जाना चाह रहा हूँ। 900 CML देख लेते हैं, 900 CML rank.
लेकिन देखिए पिछले बार जो 900 CML rank है ना, तो इस बार जो लोग, इस बार जो लोग 700-800 लाए होंगे ना, वो लोग पिछले बार का 900 के आसपास एक अपने आप को समझिए, क्योंकि इस बार कट ऑफ हाई गया है। ठीक, पिछले बार जो 900 लाए थे तो इस बार 700-800 लाना पड़ेगा, तब 900 वाले का आप कंपेरिजन कर पाइएगा, या फिर 600-700 भी हो सकता है। इस बार बहुत मतलब कि दिक्कत है इस बार, या 900 के बदले मिनिमम तो 800 तो होगा ही। ठीक है, बहुत इस बार मतलब कि कट ऑफ हाई चला गया ना, जिससे कारण जो मार्क्स हम लोग लाए हैं, CML rank आया है, उसका वैल्यू कम हो गया है इस बार। चलिए, डोरंडा कॉलेज नौ सौ इक्यावन, बस गवर्नमेंट कॉलेज, हाँ government teacher training college Hazaribagh nine hundred fifty six, नौ सौ छप्पन में government teacher training college Hazaribagh जिन्होंने डाला था उनको मिल गया है। ठीक, government teacher training college Ranchi कितना, nine sixty nine, nine sixty, हाँ नाइन सिक्सटी, ठीक है। Government teacher training college Ranchi nine sixty six, one thousand में चलते हैं, हाँ एक हज़ार, एक हज़ार एक रांची वुमेन्स कॉलेज, देखिए रांची वुमेन्स कॉलेज, देखिए एक लड़की है जो एक हज़ार एक CML rank लाई थी, रांची वुमेन्स कॉलेज डाली है, प्राइवेट कॉलेज, इनको मिल गया है। Sant Columbus college Hazaribagh semi government college, यहाँ पर प्राइवेट लिखा है, देखिए यहाँ पर सेमी गवर्नमेंट को भी प्राइवेट ही लिख दिया, इसलिए आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। एक हज़ार दो CML rank लाने वाले ने संत कोलम्बस हजारीबाग डाला था, उनको मिल गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक हज़ार के बाद आगे देखते हैं, Jamshedpur women's university one thousand forty nine CML rank मिल चुका है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा बस, इसके बाद वीडियो को एंड कर देंगे। आप लोग भी बोर होते होंगे क्योंकि सोचते होंगे ये तो पीडीएफ सर भेज देते तो देख ही लेते, तो वीडियो में बनाने की क्या ज़रूरत था। गवर्नमेंट कहाँ पर है, हाँ government teacher training college Ranchi, ये गर्ल्स के लिए है, मतलब बरियातू, ग्यारह सौ तिरासी, ग्यारह सौ तिरासी, देखिए एसटी कैटेगरी है, एसटी कैटेगरी, ये कैटेगरी भी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, एसटी कैटेगरी का है। एसटी कैटेगरी के एक स्टूडेंट है, एक लड़की है, ग्यारह सौ तिरासी CML rank पिछले साल लाई थी, उनको government teacher training college Ranchi मिल गया था, ठीक। तो ये काफ़ी हेल्पफुल होगा, ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा, मतलब ये वीडियो मतलब कि ये जो पीडीएफ है दो सौ इक्यानवे पेज का पीडीएफ है, अभी हम लोग चौबीस नंबर पेज पे हैं, और ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा, ठीक है, हो गया। चलिए अब इसको रख देते हैं। अब मैं आप लोग को ये भेज देता हूँ टेलीग्राम ग्रुप में, वहाँ से आप लोग देख लीजिए, ठीक। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर जाइएगा सब लोग।
और एक बार कहीं मिल जाए गवर्नमेंट टीचर ट्रेनिंग कॉलेज, उसके बाद हाँ government teacher training college Hazaribagh चौदह सौ पचपन, चौदह सौ पचपन S C category, S C category में कोई लड़का है, ठीक है, कोई मेल कैंडिडेट है एससी कैटेगरी का, चौदह सौ पचपन CML रैंक आया था और government teacher training college Hazaribagh मिल गया था इनको, ठीक। चलिए, government teacher training college Ranchi पंद्रह सौ छब्बीस एस टी कैटेगरी पंद्रह सौ छब्बीस। चलिए ठीक है, तो मैं यहाँ पर वीडियो को एंड करता हूँ और ये पीडीएफ मैं आप लोग को भेज दूंगा। ये जो आ, कितने पेज का है, हाँ, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। फिर thank you everyone, God bless you. कल मैं लाइव आऊँगा, ठीक है। Thank you everyone for your love and support.